नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका wealth Bazzars में, जहां हम एनालिसिस कर रहे हैं टॉप फाइव स्टॉक जो 2024 में मल्टी बैगर साबित हो सकता है और साथ ही ये फ्यूचर में एक बिग रिटर्न बना सकता है। आज की हमारी वीडियो टॉप फाइव स्टॉक्स 2024 सीरीज का तीसरा भाग है। अगर आपने हमारी पिछली वीडियोस नहीं देखी हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जरूर देखें, क्योंकि उनमें हमने कंप्लीट fundamentalanalysis किया है जो निवेश के सफर में मदद कर सकती हैं। आज हम तीसरे स्टॉक की बात करेंगे जो 2024 में बड़ा मुनाफा दे सकता है। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं और देखते हैं कि कौन से वो स्टॉक है जो 2024 में और फ्यूचर में एक बिग रिटर्न दे सकता है। तो उस स्टॉक का नाम है shree renuka sugars ltd, जो आने वाले समय में एक मल्टी बैगर बनने की तैयारी कर रहा है। इस स्टॉक को इस सीरीज में शामिल करने का मेन रीजन है ethanol, because आने वाला समय में ethanol का डिमांड बढ़ने वाला है, जिसका फायदा इस स्टॉक को मिल सकता है और ये स्टॉक एक मल्टी बैगर साबित हो सकता है। सबसे पहले देखते हैं shree renuka sugars ltd का हिस्ट्री। बात करें shree renuka sugars ltd SRSL के बारे में, जो उन्नीस सौ पंचानवे में स्थापित हुई थी। उन्नीस सौ अट्ठानवे में एसआरएसएल ने आंध्र प्रदेश सरकार की एक सिक यूनिट को खरीदा, जिसकी क्षमता 1250 टीसीडी थी। बाद में कंपनी ने इस यूनिट को मुनोली में अपने उत्पादन स्थल पर शिफ्ट कर दिया, जिससे उत्पादन क्षमता बढ़कर 2500 टीसीडी हो गई। साथ ही 11.2 मेगावाट का कैप्टिव पावर प्लांट भी शामिल हुआ। एसआरएसएल चीनी, बिजली और ethanol के उत्पादन और विपणन में पूरी तरह से एकीकृत कंपनी है। 2002 में कंपनी ने 60 किलोलीटर प्रतिदिन क्षमता वाली एक डिस्टिलरी और ethanol यूनिट जोड़ी। आज एसआरएसएल के कर्नाटक में मुनोली, अथानी और हवलगाह में उत्पादन इकाइयां हैं। साथ ही महाराष्ट्र में अजारा और अरग और कर्नाटक में आलंड में तीन लीज पर चलने वाली इकाइयां भी हैं। एसआरएसएल ने तेल विपणन कंपनियों आईओसी, एचपीसीएल, बीपीसीएल द्वारा मौजूदा फ्यूल ethanol टेंडर्स में 20% बाजार हिस्सेदारी के साथ नेतृत्व की स्थिति हासिल की है। एसआरएसएल की भारत में सबसे बड़ी चीनी रिफाइनिंग क्षमता है, जो प्रतिदिन 4000 टन टीपीडी उत्पादन करती है। मुनोली और अथानी में स्थित दो उत्पादन इकाइयां प्रत्येक 1000 टीपीडी उत्पादन करती हैं। 2010 में एसआरएसएल ने ब्राजील की चीनी और ethanol उत्पादन कंपनी एक्विपाव एसए अचूकर ए अल्कोहल एक्विपाव एए में 50.34% की नियंत्रण हिस्सेदारी हासिल की।
इक्विपव एए अब कंपनी की एक सहायक कंपनी बन गई है। इक्विपव एए में दो बड़ी और आधुनिक चीनी इथेनॉल मिले हैं जिनकी गन्ना क्रशिंग क्षमता प्रतिवर्ष 10.5 मिलियन टन है। इसके अलावा इक्विपव एए में 203 मेगावाट की बगासे आधारित पावर को जनरेशन क्षमता भी है। इक्विपव निवेश के साथ श्री रेणुका विश्व के सबसे लागत कुशल और स्केलेबल उत्पादन क्षेत्रों के साथ एक वैश्विक चीनी और इथेनॉल व्यवसाय बनाने के करीब आ गया है। इसके अलावा 2009 में एसआरएसएल ने अपनी अथानी इकाई में मौजूदा चीनी रिफाइनिंग क्षमता को 1000 टीपीडी से बढ़ाकर 2000 टीपीडी करने और कर्नाटक में अपनी हवा इकाई में 1000 टीपीडी की चीनी रिफाइनिंग क्षमता स्थापित करने की घोषणा की। इससे कंपनी की चीनी रिफाइनिंग क्षमता 6000 टीपीडी तक बढ़ गई। Products portfolio of the company. बात करें कंपनी के प्रोडक्ट की तो बेसिकली ये फोर तरह के बिजनेस में इन्वॉल्व है। पहला, शुगर कंपनी का मुख्य उत्पाद है। यह E C two grade refined चीनी बनाती है जो ईयू मानकों 45 आईसीयूएमएस से कम के अनुरूप है। यह उच्च स्तरीय उत्पाद है जिसका उपयोग यूरोपीय और अफ्रीकी देशों में होता है और इसका उपयोग इंडस्ट्रियल पर्पस के लिए भी किया जाता है। दूसरा, पावर, बगास और मोलासेस जैसे उपोत्पादों से यह अपने उपयोग और राज्य ग्रिड को बिक्री के लिए बिजली उत्पन्न करती है। एसआरएलएस की सह उत्पादन क्षमता बढ़कर 143 मेगावाट हो गई। तीसरा, ethanol कंपनी की डिस्टिलरी क्षमता 930 केएलपीडी तक पहुंच गई। 630 केएलपीडी मोलासेस से इथेनॉल और 300 केएलपीडी रेक्टिफाइड स्पिरिट से इथेनॉल के लिए। वर्ष 2008-9 में फ्यूल इथेनॉल बाजार पर ध्यान केंद्रित करते हुए shree renuka sugars ltd ने खोपोली, महाराष्ट्र में स्थित धनुका पेट्रोकेम से 100 केएलपीडी की एक स्वतंत्र डिस्टिलरी का अधिग्रहण किया, जिसके लिए लगभग 6 करोड़ रुपए का विचार किया गया। और चौथा, बायो फर्टिलाइजर्स डिस्टिलरी ऑपरेशन से निकले अवशेष उत्पाद को रसायनों के साथ मिलाकर बायो फर्टिलाइजर के रूप में बेचा जाता है। अगर बात करें ethanol की pro ethanol a sustainable future annual report 2022-23 के अकॉर्डिंग कंपनी ने कहा, भारत सरकार की ethanol को एक नवीकरणीय ईंधन स्रोत के रूप में बढ़ावा देने की प्रतिबद्धता के कारण एक व्यापक ethanol मिश्रण कार्यक्रम का विकास हुआ है। इसका लक्ष्य 2025 तक ईंधन में 20 परसेंटेज ethanol मिश्रण प्राप्त करना है। इस प्रकार कंपनी ethanol का फ्यूचर ग्रोथ को देखते हुए कंपनी ने इस पर काम करना स्टार्ट कर दिया है। इसके लिए company improving ethanol infrastructure, efforts to increase supply of ethanol और साथ ही कंपनी ने अपना एक टारगेट सेट किया है प्रोडक्शन ऑफ ethanol फॉर 2025 तक के लिए।
क्योंकि इंडियन गवर्नमेंट के अकॉर्डिंग 2025 तक ethanol का फ्यूल के साथ ब्लेंडिंग 20 परसेंटेज हो जाएगा। इससे shree renuka sugars के ethanol का डिमांड इंक्रीज हो जाएगा और उम्मीद है इसका प्रॉफिट इंक्रीज हो जाएगा और इसका फायदा इन्वेस्टर को होगा। और 2022-23 एनुअल रिपोर्ट के अकॉर्डिंग shree renuka sugars का कैपेसिटी एक्सपेंशन प्रोजेक्ट्स ethanol की बढ़ती मांग के साथ कंपनी ने मुनोली डिस्टिलरी की क्षमता 120 KLPD से बढ़ाकर 500 KLPD और अथानी डिस्टिलरी की 300 KLPD से 450 KLPD तक विस्तार परियोजनाएं शुरू की। दोनों प्लांट्स में वाणिज्यिक उत्पादन पहले ही शुरू हो चुका है और इससे ethanol की आपूर्ति बढ़ने और ethanol मिश्रण कार्यक्रम द्वारा निर्धारित लक्ष्यों का समर्थन करने की उम्मीद है। बात करें ethanol बिजनेस ओवरव्यू की तो ethanol का डिमांड लगातार इंक्रीज हो रहा है। अगर फाइनेंशियल रिपोर्ट 2020 के अकॉर्डिंग देखा जाए तो 2020 में ethanol का प्रोडक्शन एक लाख दस हजार एक सौ सत्ताईस किलोलीटर्स था। ये इंक्रीज होकर फाइनेंशियल ईयर 2023 में एक लाख छियानवे हजार एक सौ सत्तानवे किलोलीटर्स हो गया, यानी ethanol प्रोडक्शन में लगभग अठहत्तर परसेंटेज का उछाल आया है। इससे ये साफ जाहिर है आने वाला फ्यूचर इस कंपनी का बेहतर हो सकता है। दोस्तों, अब देखते हैं फाइनेंशियल हाइलाइट्स। इससे पहले मैं आपको एक Disclaimer देना चाहूंगा, मैं कोई सेबी पंजीकृत सलाहकार नहीं हूं। यहां दी गई जानकारी केवल शिक्षा और जानकारी के उद्देश्य से प्रदान की जा रही है और इसे किसी भी प्रकार की वित्तीय सलाह के रूप में नहीं माना जाना चाहिए। शेयर बाजार में निवेश से जुड़े जोखिम होते हैं। निवेश करने से पहले वित्तीय सलाहकार से परामर्श अवश्य लें। आइए अपने टॉपिक पर आते हैं। एनुअल रिपोर्ट 2022-23 के अकॉर्डिंग देखते हैं। Revenue, EBITDA, debt to equity ratio, EBITDA margin, market capitalisation, net worth और रोस। सबसे पहले देखते हैं रेवेन्यू ग्रोथ। अगर देखा जाए 2019 के फाइनेंशियल रिपोर्ट की तो रेवेन्यू बयालीस हजार नौ सौ अड़सठ मिलियन रूपी था। ये बढ़ते बढ़ते फाइनेंशियल रिपोर्ट 2023 में पचासी हजार सात सौ इक्यासी मिलियन रूपी हो गया है। एबिटडा को देखा जाए तो फाइनेंशियल रिपोर्ट 2019 के अकॉर्डिंग तीन हजार नौ सौ तिरानवे मिलियन रूपी था और ये भी लगातार बढ़कर फाइनेंशियल रिपोर्ट 2023 में सात हजार एक सौ सत्तानवे मिलियन रूपी हो गया। बात करें डेट टू इक्विटी रेशियो की तो फाइनेंशियल रिपोर्ट 2019 के according debt to equity ratio 4.92 था। ये इंक्रीज होकर 2020 और 21 में लगभग 18 के करीब पहुंच गया था, जो कंपनी के लिए ठीक नहीं था। लेकिन फाइनेंशियल रिपोर्ट 2022 में 7.55 के करीब था, लेकिन फाइनेंशियल रिपोर्ट 2023 में फिर इंक्रीज होकर लगभग 10.5 के करीब पहुंच गया है। हालांकि लास्ट के पांच साल से कंपेयर करें तो डेप्ट टू इक्विटी रेशियो कम हुआ है।
बात करें कंपनी के ईबिटडा मार्जिन की तो फाइनेंशियल ईयर 2019 में 9.29 परसेंटेज था और फाइनेंशियल ईयर 2023 में 7.23 परसेंटेज है। मार्केट कैपिटलाइजेशन को देखा जाए तो फाइनेंशियल ईयर 2019 में 19,590 मिलियन था। ये बढ़कर फाइनेंशियल ईयर 2023 में तिरानवे हज़ार आठ सौ छियासठ मिलियन हो गया। और कंपनी का नेटवर्थ ही की बात करें तो फाइनेंशियल ईयर 2019 में पाँच हज़ार चार सौ पैंसठ मिलियन था, जो घटकर फाइनेंशियल ईयर 2023 में 4127 मिलियन है। और मोस्ट इंपॉर्टेंट बात करें रोस सीए की तो फाइनेंशियल ईयर 2019 में 8.23 परसेंटेज था और फाइनेंशियल ईयर 2023 में लगभग 8.63 परसेंटेज है। ऐसा माना जाता है कि किसी कंपनी का रोस 25 परसेंटेज से ज़्यादा है तो कंपनी ठीक है, लेकिन श्री रेणुका शुगर्स का लगभग 8 परसेंटेज के पास मेंटेन है, जो ठीक नहीं है, लेकिन उम्मीद है 2023 के फाइनेंशियल रिपोर्ट अच्छे आएंगे, जिससे इसका रोस बढ़ने का उम्मीद है और इसका रिफ्लेक्शन इसके स्टॉक पर देखने को मिल सकता है। अब देखते हैं लास्ट के फाइव ईयर का शेयर होल्डिंग पैटर्न। सबसे पहले बात करें प्रमोटर होल्डिंग पैटर्न की तो फाइनेंशियल ईयर 2019 में लगभग 62.5 के करीब था और फाइनेंशियल ईयर 2023 में भी कांस्टेंट है 62.5 के करीब, जो कि बहुत अच्छा है। ऐसा माना जाता है कि अगर प्रमोटर होल्डिंग ज़्यादा है और 60 परसेंटेज से ज़्यादा है तो प्रमोटर को अपने कंपनी के प्रति विश्वास है, कंपनी ग्रो कर सकती है, इसलिए वह अपने कंपनी में इन्वेस्टेड रहते हैं। एफआईआई का होल्डिंग पैटर्न देखा जाए तो एफआईआई भी इन्वेस्टेड है, हालांकि ये फोर टू थ्री परसेंटेज के बीच बने रहते हैं और इन्हें भी लगता है ये स्टॉक फ्यूचर में कुछ अच्छा कर सकता है। अगर फ्यूचर में एफआईआई अपनी होल्डिंग और इंक्रीज करते हैं तो ये पक्का साबित हो जाएगा कि ये स्टॉक फ्यूचर में कुछ अच्छा कर सकता है। बात करें डीआईआई की तो डीआईआई को एफआईआई से ज्यादा विश्वास है श्री रेणुका शुगर्स के स्टॉक पर, क्योंकि डीआईआई की होल्डिंग एफआईआई से ज्यादा है और ये फाइनेंशियल ईयर 2019 में 10.4 परसेंटेज है और फाइनेंशियल ईयर 2023 में लगभग 10 परसेंटेज के करीब है, जो कि बहुत अच्छा है। और ये इंडिकेशन है कि श्री रेणुका शुगर्स फ्यूचर का एक मल्टी बैगर साबित हो सकता है। लेकिन कोई निवेश से पहले अपनी समझ, सूझ, बूझ और अपने एडवाइजर्स की सलाह पर ही निवेश करे, क्योंकि शेयर मार्केट बहुत रिस्की होता है। अब देखते हैं पब्लिक होल्डिंग। पब्लिक होल्डिंग देखा जाए तो ये लगभग 23 से 24 परसेंटेज के बीच बरकरार है, जो कि ठीक है। अगर फ्यूचर में पब्लिक होल्डिंग डिक्रीज होता है तो ये अच्छा सिग्नल होता है इन्वेस्टमेंट का, क्योंकि बिग प्लेयर एफआईआई और डीआईआई माल खरीदते हैं और पब्लिक अपना माल सेल करती है। आइए समझते हैं कंपनी का स्ट्रेंथ्स और लिमिटेशंस।
बात की जाए स्ट्रेंथ्स की तो पहला, कंपनी का फ्यूचर आने वाले समय इथेनॉल पर है। अगर इथेनॉल प्रोजेक्ट सक्सेसफुल होता है और इथेनॉल का डिमांड बढ़ाता है तो कंपनी के स्टॉक में बिग उछाल देखने को मिल सकता है। दूसरा, कंपनी ने पिछले तीन वर्षों में 23.37 परसेंटेज की अच्छी रेवेन्यू ग्रोथ दिखाई है। तीसरा, कंपनी की प्रमोटर हिस्सेदारी 62.48 परसेंटेज है। चौथा, कंपनी के पास strong degree of operating leverage है। Average operating leverage stands at four. और पांचवां, कंपनी के पास एफिशिएंट कैश कन्वर्शन साइकिल है। अब देखते हैं कंपनी का लिमिटेशंस। बात करें लिमिटेशंस की तो पहला, कंपनी के पास बहुत ज्यादा कर्ज है। ऑन स्टैंड अलोन बेसिस लगभग 4306 करोड़ है, जो कि बहुत ज्यादा है। कंपनी को इस पर काम करने की जरूरत है। दूसरा, फाइनेंशियल्स अभी बहुत वीक है, लेकिन कंपनी अपना कृषि व्यवसाय और जैव ऊर्जा, चीनी, एथिल अल्कोहल, इथेनॉल, बिजली, चीनी रिफाइनरी और डिस्टिलरी में अच्छा करती है तो आने वाले समय में अच्छा कर सकती है और अपना फाइनेंशियल्स मजबूत कर सकती है। इसके साथ ही वीडियो को यही समाप्त करते हैं। इस सीरीज का नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए हमारे साथ बने रहे। चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकॉन को दबा कर रखें। और हाँ, अगर आपने इस सीरीज का पहले वाले वीडियो नहीं देखा तो जाकर जरूर देखें, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। धन्यवाद।